ये कोई ऐरा गहरा काना नहीं बल्कि the Anuj Kapadia, the Anuj Kapadia जो कि एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, जिसे पूरी दुनिया जानती है। फिर भला ये इस तरीके से इस हालत में मंदिर में यहाँ पे क्या कर रहा है, वो भी ऐसा पागलों का वेश बनाकर। बेशक ही जब इस रूप में वो आज अनुज, जो अनुज को anupama ने किस रूप में देखा था, आज जब अनुज को anupama ने इस रूप में देखा तो अनुज ना कहीं ना कहीं anupama के सामने अचानक ही गायब होने की कोशिश कर रहा है। अनुज anupama के सामने टिकने की कोशिश नहीं करता। अनुज को यह लगता है कि वो anupama से क्या बोलकर नजरें मिलाएगा, या फिर अनुज के दिलो दिमाग में anupama के लिए सिर्फ और सिर्फ नफरत ही बसी हुई है। और anupama भी अनुज को देखकर पूरी तरीके से हैरान रह जाती है। anupama को समझ नहीं आता है कि आखिरकार अनुज का छह महीनों में ऐसा हाल कैसे हो सकता है। बल्कि यही नहीं बल्कि सारे घर वाले, पाखी, तोशु, सारे के सारे लोग ये सोचते हैं कि कैसे दी अनुज कपाड़िया एक आम आदमी पागल जैसा दी रो, रोड साइड वाला अनुज कपाड़िया बन गया, बल्कि इसका नाम काना है। और पुलिस स्टेशन जाने के बाद भी अनुज कपाड़िया के बारे में किसी को पता नहीं चला। तो सोचे जरा, एक वक्त था जब अनुज कपाड़िया के एक फोन कॉल पर पूरा सिस्टम हिल जाता था, लेकिन आज अनुज कपाड़िया खुद ही हिला हुआ और अनुज कपाड़िया के साथ इतना बड़ा अन्याय कैसे हो गया? छह महीनों में अनुज कपाड़िया की जिंदगी कैसे बदल गई? सोच सोच कर बेचारी anupama पागल हो गई है। anupama चीख चीख कर बुला रही है, ये मेरा अनुज है, ये मेरा अनुज है, मैं अपना इसका जानती हूँ, मैं इसे अपने पास रखूंगी, प्लीज अनुज मेरे साथ चलो, ये वो दुनिया भर की बातें। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पर आपके फेवरेट शो anupama से जुड़े एक और अपडेट को लेकर मैं वेणु कुमार आप सभी के सामने हाजिर हूं, जहां पर एक एक पॉइंट पर बखूबी से यदि हम रोशनी डालें तो सबसे बड़ी बात आती है कि छह महीनों में ही कोई भला कैसे ऐसे हो सकता है। छह महीनों तक मान लेते हैं कि कभी किसी ने किसी के बारे में याद कर करके खुद को कोसा होगा, छह महीनों में कभी किसी ने खाना नहीं खाया होगा, छह महीनों में कभी किसी ने खुद पर ध्यान नहीं दिया होगा, छह महीनों में जिसकी सांस जिसकी दुनिया उससे अलग हो गई होगी, फिर भी दी अनुज कपाड़िया एक आम काना, वो भी इतना पागल जैसा इंसान कैसे बन सकता है? यह हमारा सवाल नहीं बल्कि यह anupama का सवाल है, क्योंकि anupama बीते छह महीनों से अनुज का इंतजार कर रही है। अनुज को फोन कर करके anupama पागल हो चुकी है। अरे आज तक आशा भवन में anupama ने कभी भी खुलकर हंसा नहीं है, क्योंकि उसे पता है कि उसे हंस की, उसकी खुशी, उसकी जिंदगी की सारी फीलिंग्स बसी हुई है दी अनुज कपाड़िया में। और जब आज anupama और अनुज का दोनों का मिलन होता है तो बेशक ये लम्हा रुला देने वाला लम्हा होता है। और अनुज anupama दोनों को ये बात बखूबी पता है कि दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं, लेकिन आज अनुज anupama को देखकर छुप रहा था। आज अनुज anupama को देखकर anupama को धक्के मार रहा था। आज अनुज anupama से मिलने के बाद उसी से भाग रहा था। आज वही अनुज जो anupama के लिए कभी तरसा करता था, आज anupama को देखकर अपनी नजरें चुरा रहा है, देखकर नजरें चुरा रहा है। तो ये बहुत बड़ी बात है। और ये ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि अनुज के दिलो दिमाग में किसी ने जहर घोल दिया, अनुज के दिलो दिमाग में नफरत की दीवार खड़ी कर दी, और वो किसी और ने नहीं बल्कि Vanraj ने। और Vanraj आज ऐसा एक्ट कर रहा था या मानो कि उसे अनुज के बारे में कुछ पता ही ना हो। Vanraj ऐसा दिखावा कर रहा था कि अनुज कान्हा बनकर इसी मंदिर में रह रही है, ये बात उसे पता ही ना हो। कहीं ना कहीं Vanraj के बाद ही पूरी बात पता हुआ है और Vanraj को इसलिए पता है क्योंकि Vanraj आद्या के कॉन्टैक्ट में जो है, और आद्या के कॉन्टैक्ट में कैसे ये भी आप लोग सोच रहे होंगे। तो दरअसल दोस्तों काव्या ने Vanraj को तो छोड़ दिया, काव्या अपने करियर को पहले प्रायोरिटी पर रख चुकी है, यानी Vanraj को उसने सेकंड प्रायोरिटी की लिस्ट में रखा है, जिसके तहत अभी वो Vanraj से दूर है। हालांकि इनके बीच का तलाक हुआ या नहीं इन छह महीनों के बीच में, ये तो हमें आने वाले कुछ एपिसोड्स के बाद ही पता चलेगा। मगर फिलहाल काव्या और Vanraj अलग है और काव्या के पास ही आद्या रह रही है। आद्या ही है जो अनुज और anupama दोनों के ऊपर नजर गड़ा के बैठी है, क्योंकि आद्या को ये कतई पसंद नहीं है कि अनुज और anupama एक दूसरे के हो जाए। आद्या ये चाहती है कि अनुज और anupama का कभी मिलन ही ना हो। आद्या ये चाहती है कि इनके बीच की दूरी ना कोसों दूरी में तब्दील हो जाए, इनके बीच का रिश्ता इतना ज्यादा फीका पड़ जाए कि ये दोनों वापस अपने जिंदगी के रंग में रंगने के लिए तैयार ही ना हो, इस लायक काबिल है ना। और शायद मुझे तो ये लगता है दोस्तों कि ये सब कुछ जो अनुज का हाल हुआ है, इसमें कहीं ना कहीं काव्या का बहुत बड़ा किरदार होगा। काव्या के किरदार हो या ना हो, लेकिन अनुज के दिल और दिमाग में तो काव्या का गिल्टी रह गया ना। उसे ये लगता है कि काव्या उससे दूर हो गई। आज जब अनुज anupama एक दूसरे से मिलते भी हैं तो सबसे पहले ना अनुज को देखकर सबसे पहले तो ये सवाल पूछते हैं anupama कि आप कैसे हैं, आपकी हालत ये कैसे हो गई। लेकिन जब उसे उसकी बेटी की आ-, याद आती, आद्या की याद आती है, तो anupama अनुज से सवाल पूछती है कि मेरी बेटी कहाँ है, अरे आद्या कहाँ है, छोटी कहाँ है, उसे आपने कहाँ रखा है। और जिसके बाद सारे लोग सवाल पूछते हैं कि जब आपको ये कान्हा यानी अनुज कहीं पे मिला हुआ था तो ये इसके साथ कोई बेटी थी कि नहीं थी। तो जहां पर उसके साथ रह रहे बाकी बाबा और पंडितों ने ये बोला कि नहीं, इनके साथ तो कोई भी बेटी नहीं मिली थी हमें। यानी कुल मिलाकर यह कहना गलत नहीं होगा कि आद्या वापस आई ही नहीं है, आद्या यूएसए से वापस आई नहीं है अनुज कपाड़िया के लिए, अपने पिता के लिए। या फिर यूं कहें कि आद्या आई तो है लेकिन अनुज के साथ नहीं बल्कि काव्या के साथ रहने के लिए आई है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या अनुज के बारे में, अपने पापा के बारे में आद्या को थोड़ा भी पता नहीं होगा, क्योंकि आद्या कहीं ना कहीं अपने पॉप्स के बारे में तो जानती होगी। अरे कोई भी दुनिया में कैसी बेटी अपने पापा की खबर तो रखी होगी कि उसके पापा कैसे रहते हैं और कहां रहते हैं, उनकी क्या हालत है, उनकी जिंदगी कैसे चल रही है, उनकी जिंदगी में कोई आया है या कोई गया है, उनकी याद में, आद्या की याद में उसके पिता का क्या हाल होगा, ये बात तो बेशक ही आद्या को पता होना चाहिए। एज अ बेटी के नाते, एज अ उसके रिश्ते के नाते उसे पता होना चाहिए कि उसके पापा की हालत क्या है। लेकिन आद्या को क्या ही पड़ी, आद्या को सिर्फ और सिर्फ अपने फोकस पर करना, अपने करियर पर करना है। और कहीं ना कहीं काव्या के साथ रहने के बाद शायद आद्या भी काव्या के जैसी हो गई है, क्योंकि काव्या ने कभी रिश्तों को अहमियत नहीं दी। काव्या ने सिर्फ रिश्तों को नहीं बल्कि रिश्तों से जुड़े हुए पैसों को अहमियत दी है। Vanraj के पास भी काव्या इसलिए आई थी क्योंकि Vanraj के पास पैसे थे, और कहीं ना कहीं Vanraj से अब रिश्ता भी इसलिए तोड़ा है काव्या ने क्योंकि काव्या को इससे भी ज्यादा बड़ा करियर का ऑप्शन यानी पैसों का एक भंडार मिल गया, और इसीलिए आद्या भी ठीक वैसे ही काव्या के जैसी हो गई। लेकिन सोचने वाली बात यह है दोस्तों कि आद्या और काव्या दोनों एक दूसरे के साथ भी रह रहे हैं तो उन्हें तो anupama, Anuj और बाकी Vanraj सभी की कहानी के बारे में कुछ ना कुछ तो जरूर पता होगा। और ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि आद्या चाह कर भी अपने पिता के पास नहीं आ रही है। अरे भगवान किसी को भी ऐसी औलाद ना दे, बे औलाद रखे इससे अच्छा। लेकिन anupama को क्या पता है Anuj के बारे में? anupama को तो आद्या के बारे में भी नहीं पता है, क्योंकि anupama उस दिन वहां से आगे बढ़ी नहीं पाई थी। अहमदाबाद से मुंबई एयरपोर्ट जाने वाली थी, लेकिन जब Anuj ने फोन काट दिया, जब Anuj ने उससे बातें ही नहीं की और कितने बार फोन करने के बाद Anuj ने उसका फोन कभी पिकअप ही नहीं किया, तो बेचारी anupama को कहानी कैसे पता चलती। इसलिए मुंबई एयरपोर्ट भी गई होगी तो भी anupama का तो एक्सीडेंट हो गया था। यानी anupama इतनी घायल हो चुकी थी कि anupama को यह पता नहीं था कि Anuj की कहानी के बारे में, Anuj के बारे में कैसे पता लगा। जिसके बाद छह महीने को लीप के बाद हम देखे कि Anuj anupama तो एक दूसरे से दूर दूर है। लेकिन आज जब इनका महामिलन हो चुका है तो इसे देखकर यह कहना गलत नहीं होगा कि Anuj और anupama दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं। जहां पर anupama Anuj के लिए जो जो से चीखे चिल्लाती है, बोलती है कि Anuj आप मेरे हो, अरे आप कैसे हो ये। लेकिन एक बहुत बड़ी खुशखबरी anupama के तमाम फैंस यानी मैं आप लोगों को देना चाहता हूं कि आने वाले एपिसोड में Anuj anupama एक दूसरे के हो जाएंगे। हालांकि ये इन दोनों का कोई सोचा समझा कोई स्वप्न है या फिर यूं कहें कि इनकी एक ख्वाहिश है, ये दोनों एक दूसरे के जो तड़प रहे हैं उस तड़प की एक लिबास है, ये कहना गलत नहीं होगा। लेकिन Anuj anupama किसी भी तरीके से एक होंगे और इन्हें अलग अब कोई नहीं कर सकता। Vanraj भी नहीं, आद्या भी नहीं, काव्या भी नहीं और कोई भी नहीं, या फिर खुद Anuj anupama भी नहीं। लेकिन जल्द ही सारे anupama के फैंस को एक और लम्हे का भी बेसब्री से इंतजार होगा कि आखिरकार आद्या कहाँ, क्या आद्या लौट कर आएगी। तो इसका जवाब मैं दे दूं कि जी हाँ दोस्तों, आद्या एक नई आद्या के रूप में आएगी। हालांकि छह महीनों में तो किसी की उम्र बढ़ती नहीं है, लेकिन मेकर्स ने आद्या को बदल दिया है। आद्या एक नई आद्या के रूप में आएगी और एक बदले तेवर के साथ आएगी। और जब उसे पता चलेगा कि Anuj anupama एक है तो दुनिया के किसी भी कोने में आद्या क्यों ना हो, आद्या Anuj anupama को अलग करने के लिए जरूर पहुंचेगी। यानी आद्या को यदि anupama और Anuj को देखना है तो इन दोनों का पहले एक होना होना पड़ेगा। लेकिन क्या इस बार फिर से आद्या इमोशनल ब्लैकमेल करके अपनी ही मां और अपने ही पापा को फिर से अलग करने वाली है? आपको ऐसा लगता है तो कमेंट के जरिए अपना ओपिनियन जरूर बताएं। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर anupama के सफर में आप उसका कितना साथ दे रहे हैं जरूर बताइएगा। दोस्तों ये थी आज की खास रिपोर्ट anupama की। आशा करता हूं आप लोग अच्छी लगी और मैं मिलता हूं आपके साथ अगली रिपोर्ट में। तब तक अपना ख्याल रखें, बाय बाय, टेक केयर और सब्सक्राइब करें Times Of Media को।